Hello everyone, welcome to studytime with new informative video. IB में एक बहुत ही बड़ी वैकेंसी आई है और जैसे ही इसका पता चला कि ये वैकेंसी आई है तो एक खबर उड़ी कि ये वैकेंसी फर्जी है। और ये ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि जो पीआईबी है उसका जो फैक्ट चेक करने वाला यूनिट होता है उसने ये चेक किया और उसे उससे पता चला कि ये जो न्यूज़ है IB में जो वैकेंसी आने वाली है ये फर्जी है। और लगातार सब जगह यही होने लगा कि अरे ये तो फर्जी है। लेकिन बाद में इनकी जो F I P I F P I B की फैक्ट चेक यूनिट है, इसने जब IB से पूछा तब IB ने क्लियर किया कि हाँ ये चीज़ सही है। पहले इन्होंने मंत्रालय में सारी चीज़ें पूछी तो मंत्रालय इतना बड़ा है वो एमएचए का कि वहाँ और उसके अंदर बहुत से अलग-अलग विभाग हैं, तो अब हर विभाग की जानकारी सब किसी को नहीं होती कि क्या से कहाँ से क्या हो रहा है या क्या नहीं हो रहा है। तो पीआईबी ने जो जानकारी मिली वहाँ से उन्हें पता चला कि ऐसी कोई वैकेंसी अभी नहीं आ रही है, तो उन्होंने छाप दिया कि हाँ ये फेक है। लेकिन बाद में जब IB को पता चला और उन्होंने उससे बातचीत की और ये सब हुआ, फिर पीआईबी ने देखा, intelligence bureau से पता किया तो लगा कि हाँ ये वैकेंसी सही है। क्योंकि इनका जो एक मतलब आप जानते ही होंगे कि जो न्यूज़ आता है, news channel, sorry news channel बोल रहा हूँ, न्यूज़पेपर आता है, उसमें ये आया था। तो इसमें देखिए ये इम्पोर्टेंट नोटिस फिर डाला गया है जिसमें बोला गया है कि attention is drawn to the action taken by the PIB fact check unit on 16 December 2020। तो जब ये लिया गया था, आ, मतलब इन्होंने चेक किया था, तो whereby the advertisement of intelligence bureau, तो जो एडवर्टाइजमेंट था MHA government of India का, appearing on pages 6 and 7 of employment news, तो जो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ पेपर आता है उसके 6 और 7 नंबर के पेज में ये दिया हुआ था। Schedule to be released on 19 December, जो कि 19 दिसंबर को, 19 दिसंबर को आ जाएगा, मतलब इसकी लिंक एक्टिवेट हो जाएगी। 2020 has been stamp, stamped as fake, तो ये पीआईबी फैक्ट चेक यूनिट के द्वारा बताया गया कि ये फेक है। लेकिन फिर बाद में सारी चीज़ें हुई, IB को पता चला और जब उन्होंने ये सारी चीज़ें देखी और IB से फिर पीआईबी ने चेक किया तो पता चला कि हाँ ये सारी चीज़ सही है, ये जो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में, एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ पेपर में ये आया है ये सही आया है और इन्होंने, इन्होंने ही छपवाया है, तब जाके ये है कि हाँ ये वैकेंसी सही है। तो जो भी बच्चे घबरा रहे थे कि अरे ये फर्जी वैकेंसी आ गई है ये वो, तो अब आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये इंपॉर्टेंट नोटिस भी डाल दिया गया है जिससे आपको पता चले ये पीआईबी की ऐसा नहीं है कि कोई गलती से आ, मतलब जानबूझ के किया गया है, गलती से हो गया क्योंकि उन्होंने जो जानकारी थी एमएचए से प्राप्त की और सभी को तो जानकारी नहीं होती ना हर चीज़ की, तो उन्हें IB से पूछना चाहिए था स्पेशली, लेकिन उन्होंने उनसे तो पूछा नहीं, तो बाद में ये ऐसा सिस्टम हो गया। और लेकिन बाद में फैक्ट चेक सही हुआ कि मतलब उन्होंने IB से पूछा और पता चला कि हाँ जो 6-7 नंबर पे एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में था वो सारी चीज़ें सही है। ठीक है, तो IB में जो भर्ती आई है तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। 19 तारीख से इसका लिंक एक्टिवेट हो जाएगा और ये फर्जी नहीं है, तो ये बिल्कुल सही भर्ती है और आप इसका फॉर्म डाल सकते हैं। इसके कंप्लीट नोटिफिकेशन से संबंधित जो भी वीडियो है वो आपको अगले वीडियो में शाम तक या कल सुबह तक दे दी जाएगी। सो thank, और उसमें क्या-क्या मांगा गया है, क्या सारी चीज़ें लगना है, ग्रेजुएशन वगैरह जो भी चीज़ होगा वो सब आपको उसके दौरान दौरान बता दिया जाएगा। तो thank you, मिलते हैं नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर सरकारी नौकरी से संबंधित सभी अपडेट समय-समय पर मिलती रहती हैं। Thank you.